नमस्कार, मैं हूं आदित्य कुमार और आप देख रहे हैं nook post. Sushant Singh Rajput का मामला cbi के हाथ में जाते ही सुशांत से जुड़े गवाहों में एक गजब का हौसला आ गया है। जी हां, सुशांत की हत्या होते हुए कुछ लोगों ने जरूर देखा था, लेकिन उन कातिलों के डर से, उन कातिलों के दबाव से और वो लगातार उन लोगों को धमकी दे रहे थे, उसकी वजह से वो सामने नहीं आ रहे थे। लेकिन अब cbi के हाथ में ये पूरा मामला जाने के बाद ऐसे लोगों के अंदर एक नया पावर आ गया है, एक नई शक्ति आ गई है और वो लगातार कई खुलासे कर रहे हैं। जी हां, मैं जिक्र कर रहा हूं Sushant Singh Rajput के एक पड़ोसी की। उसने एक ऐसी बात लोगों के सामने रखी है, पुलिस के सामने रखी है, मीडिया के सामने रखी है, जिसको सुनकर इस पूरे मामले में एक नया मोड़ आ सकता है। जी हां, उनके पड़ोसी ने साफ तौर से कहा है कि यह मामला 14 जून का नहीं है, बल्कि 13 जून को ही सुशांत का काम तमाम कर दिया गया था, उनका मर्डर कर दिया गया था, क्योंकि अमूमन सुशांत के घर की लाइटें 4 बजे सुबह तक जलती रहती है, लेकिन 13 जून की रात को 10:30 बजे के करीब सुशांत के घर की लाइटें ऑफ हो गई, महज किचन की लाइटें जली हुई थी। आप देखिए कि किस तरीके से एक दिन पहले ही सुशांत का मर्डर किया गया, लाइट को ऑफ कर दिया गया, सीसीटीवी को ऑफ कर दिया गया, उसके बाद सुशांत का कत्ल किया गया है। जब मीडिया सुशांत के घर के बाहर खड़ी थी और सुशांत के घर के अंदर cbi मौजूद थी, तो उसी वक्त सुशांत के एक पड़ोसी ने सामने आकर बताया कि मैं इस राज को जानती हूं, मैं सब कुछ जानती हूं, मुझे दबाव में रखा जा रहा था, लेकिन इस पूरे मामले को cbi के हाथ में जाने के बाद उनमें एक गजब का हौसला आ गया है और वो सच्चाई पूरे देश को बताना चाहते हैं, मीडिया को बताना चाहते हैं, cbi को वो मदद करना चाहते हैं और ये भी कहना चाहते हैं कि सुशांत का कातिल कौन है। सुशांत के इस पूरे मामले में वो मदद करना चाहते हैं। जब Sushant Singh Rajput मामले को कवर करने के लिए मीडिया वहां पर खड़ी थी तो उनका एक पड़ोसी आते हैं और वो कहते हैं कि मैं Sushant Singh Rajput से जुड़े कई गवाह देना चाहती हूं, कई राज बताना चाहती हूं। उन्होंने साफ तौर से कहा कि सुशांत के घर की लाइटें 4 बजे सुबह तक जलती रहती थी, लेकिन 13 जून की रात को महज 10:30 बजे ही उनकी लाइटें बंद कर दी गई, यानी कि पूरा कांड उसी वक्त हुआ। लाइट बंद होने के साथ साथ सीसीटीवी कैमरे को भी ऑफ किया गया होगा और घटना को अंजाम दिया होगा, गया होगा। दोस्तों, आप देखिए कि cbi के हाथ में मामला जाने के बाद अब लगभग सुलझा सा लग रहा है ये मामला। मैं आपको बता दूं कि सूत्रों ने यह भी दावा किया है कि cbi ने इस पूरे मामले में लगभग 90% केस सॉल्व कर दिया है, लेकिन रिजल्ट मीडिया के सामने नहीं रख रहे हैं क्योंकि अभी पड़ताल बाकी है। उसी के जरिए उसी को बेस मानकर इस पूरे मामले को सुलझाया जाएगा और कातिलों को पूरी दुनिया के सामने रखा जाएगा। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि सुशांत का कातिल जल्द से जल्द बेनकाब हो, क्योंकि पूरी दुनिया बेसब्री से उन कातिलों को सजा दिलाने की मांग कर रहा है और उसका इंतजार कर रहा है कि उसका शक्ल पूरी दुनिया के सामने जल्दी से बेनकाब हो। दोस्तों, आप इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि Sushant Singh Rajput के पक्ष में जो हम खबर चला रहे हैं, उनके न्याय के लिए जो हम कोशिश कर रहे हैं, उसमें हमारी मदद हो सके। इस video को लाइक कीजिए। आगे के अपडेट के लिए Sushant Singh Rajput से जुड़ी खबरों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सुशांत के कातिलों को हम जल्द ही बेनकाब करने वाले हैं। नमस्कार।